पाली नगर की वरिष्ट चिकिस्टेगवा पूर्व बीमो डॉक्टर आर्की शर्मा की चौथी पुनेति थी पर उनके पुत्र धीरेंदर शर्मा ने सीवा दिवस की रुपे मनाया इस अवसर पर समासीवी धीरेंदर शर्मा धीरु भहिया ने अपने निज निवास में गरी लिखनी है कि नगर में पल्ले दाई कर जीवका पोर्जन करने वालों को गर्म कपड़े बा नगद राशी का वित्रण किया शहडोल की सांजी रसुई में चौदा सो लोगों को निशुल को भूजन की व्यास था कोविट के कारण हुई मौत पर लल्ला आच्वारी जी के प विमारी पर सफल ऑपरिशन की व्यास था जागरिती समासेवी संस्था को आर्थिक मदद कर सही उग प्रदान किया समासेवी धिरु शर्मा ने कहा कि वह इस तरह जन सिवा भुश्य में भी करते रहेंगे आज भीरु भईया के पिता जी की उन्नेती थी उन्होंने सभी गरीबों को खाना खिलाया और उनको हादिक मदद की और कंबल भी दिये सबको और पैसे भी दिये और अपने यहां बेठाल के खाना भी खिलाया यहां तक की सैडोल से उमरिया से नरोजाबास से गाड़ी कि अपने घर में बुला के खाना खिलाया और उनकी हादिक मदद की और उनको खाना के साथ कंबल भी दिया गए और पैसे भी दिये गये और हमेशा वो गरीब की हमेसा जो भी करीब रहता हूं सो उसकी हमें समद करते हूं और हमेशा बीरु भाईया जब से मैं पाली में कदम रखी हूँ वो हमेशा हमारे बच्चे के लिए पढ़ाई के लिए बैक बस्ता हर चीत दिला दे हूँ और हमेशा लोगों की और हमारी भी मदद करते हैं अज मेरे पिता जी स्वर्गी डाक्टर आरके शर्मा जी की चौती पुन्यती थी जब तक वो रहे डाक्टर के पदपे तो अपने जीवन काल में सदे मौनव सेवा के लिए उन्होंने अपना जीवन समर्पित किया उन्हीं के पद्चिन्नों पे चलके मैंना ऐसा प्रण किया था कि जितनी भी उनकी पुन्नितिति होंगी आज मैंने उसकी शुरुवात की है जिन जिन लोगों के भी प्रती में सेवा होग कर सकता हूँ आज काफी बाहर से भी लोग आए उमरिया से भी आए शेहडोल से भी आए लोकल भी आए विकलांग जन थे जिनकी कुछ शादी नहीं हो पाई थी वो भी थे गरीब परिवार के भी थे कोविड के दौरान खतब हुए कुछ व्यक्ति भी थे तो आज मैंने उनकी आर्थिक मदद की गरीब तपके के लोगों का मैंने कुछ धोजन भी कराया और आगे भी मैं संकल्प करता हूँ कि उनकी जो भी पन्यतिती होगी उसमें लगातार में जनहित में काम करूँगा ज इस प्रकार से मेरे पिता ने पूरा जीवन अपना लोगों की सेवा में लगा दिया उनी के पच्चिन्नों पे चलके मैं भी आगे सगरात्मक कारे करूँगा